देखिए हमारे पास में एक दंडा है इसके उपर इसको घुमाते हुए रुमाद से ढखते हैं स्वागत करो तो कैसे अंद्विस्वास मैं परा हूँ स्वागत करो तो कैसे जहां गोबर की होती पूजा उस समाज मैं पला हूँ जहां पत्थर के होती पूजा उस समाज मैं पला हूँ स्वागत करो तो कैसे माता पिताक जूता पत्थर के होती पूजा मानब जनम लेकर भी यंद्विस्वास मैं परा हूँ स्वागत करो तो कैसे जोर से तालिब जा दिए अब दो तिन आइटम देकि हमारें पास भी तलवार है तलवार सें हाथ कट पर दिखाते हैं में वर देकित तल्वार से हाथ कट गया लेकिन नहीं बहा था बालकिए हम भी जोन बहा सकते हैं लेकिन इसका जबर्बत नहीं है फिर फुख मार दें पिर देखिए तल्वार मेरा ठीक है वलकित ये तल्वार तो अधिग सकाइब आप सचाही को जाना लिजिए प्रवाइब माई को खराने का देवाद इसका नहीं को धारा देजिए हाद नहीं को थारा देजिए हाद नहीं को कि आपके सामने ये खाले ये बैक दिखा रहे हैं ये खुला है ये कुछ है जी देखिए इसमें तालीब जादी जोर से फिर देखिए ये खाली दिखा रहे हैं दो तीन आइटेम और दिखाना हैं क्योंकि हमको कल ले जासो अभी भागलपूर हमको जाना है कल मेरा प्रोग्राम है काहल काओं में फिर देखिए पिर देखिए अगा पिर देखिए अगा पिर देखिए पास को हटाईए दिमाग से और बेग्यानिक सोच अपनाईए तभी आप कबीर साहब के बिचारों के आदमी होंगे अब देखिए ये खाली दिखा रहे हैं या भी पांच मिनर्स नमें और दिया जाए देखिए देखिए खाली है अब देखिए हम आपको मंत्र से आग लगाते हैं और आपको हम अभी थोड़ा सा कोको कोला पिलाते हैं आप लोग पास गिलास है तैयार रखे आप लोग इसको पकर रोजब ये देखिए कोको कोला का बोतल है इसमें देखिए गायब हो गया कोको कोला खग लिए आप लोगों को ऐसे हुआ जान लेजिए ये हमारे पास में इतना ही कोको कोला इसके उपर रखते हैं और इसको एक बार बोल देए कभी न सहाब के लास्ट में एक जादू दिखाते हैं कई मेरे पास में लेकिन टाइम नहीं है अब देखिए हम अब दिखाते हैं एक मिनट अब देखिए मंत्र से कैसे आग लगता है नमोतस भगबतो अरहतो सम्मा संबुदस नमोतस भगबतो देखिए कैसे आग लग लग गया इसकोई मंत्र से आग नहीं लगा बल्कि एक केमिकल है पोटासियम पर मेंगनेट और गलेसरिन जब दोनों को मिलाते हैं तो आग लग जाते है और अंतिम में तुनो जे देखिए हमारे पास वे एक चैन है इस चैन को आपके सामने से काइब करता है ये देखिए मेरा हाथ खाली है एक अधिपकरिये निसकोई देखिए आपके सामने से हम चैन काइब करते हैं ये देखिए खाली हाथ है ये खाली हाथ है और देखिए इसको फूक मार दिये और चैन काइब हो गया अब कैसे हूँ आज जान लीजिए फिर आपको मंत्र से चैन निकालते हैं बलकि मंत्र नहीं ये तरकीब है हमारे पास में एक नकली अंगुठा है ये पलास्टिक का है उसको हमने ऐसे दिखाया हमने आपको ऐसे दिखाया और इसको दबाई लिए इसमें चैन को इसमें डाल दिए और फिर इसे करके आपको दिखा दिए इसलिए आज आप लोगों से निरोद है कि तमाम जो हमारे बिचार धारा है कभीर साहब का अंद्विस्वास भगाओ देश बचाओ इस अभियान पर लेकर हम चल रहे हैं और निशीत रूप से आप लोग भी अपने दिमाग्स में जो अंद्विस्वास हटाकर बैग्ञानिक सोच अपनाए नहीं तभी आप अपने बच्चों को आगे बढ़ा सकते हैं और अपने बच्चों को सिक्षा сх़ा से जोरिये तभी आगे बढ़ सकते हैं आप लोग दो जनम तक पुजा पात करते रहे हैं कभी भगवान sharing क्योंकि भगवान है ही ने जिशी है कि मैं इसका इसका कलास लेता हूँ धन्य बाद से